हलो एवरीवन एक बार फिर से आपका जीसल गेमिंग के नए यूट्यूब वीडियो में स्वागत है तो आज के वीडियो में मैं आपको पैकाडो के बारे में बताऊंगा पैकाडो लोकेशन पे आपको कैसी लुट मुलती है वहाँ पे आप सर्वाइब कैसे कर सकते है तो मे आपको पता ही है मैं आपको बताना चाहूंगा और आपको पता भी होगा कि पैकाडो वन अफ तब बेस्ट लोकेशन है मेरा मार मैप में लूट करने के लिए तो अगर आपका प्लेन पैकाडो से होते जा रहा है तो मेरा मानना है कि आप पैकाडो में ही लेंड कीजे और य तो यह बहुत ही बड़ी आ लोकेशन है यह स्टेडियम है जो और अगर यहाँ पे आप आते हो तो यहाँ पे बहुत सारे बंदे भी होंगे देखे टू किल्स हमारी अल्रेडी हो गई है तो अगर स्टार्टिक में आपको किल्स मिलती है तो पूरी गेम में मज़ा आता है भी मिल जाएगी आटोमेटिक राइफल भी मिल जाएगी देखे 6X भी मिल गया तो आईए अब मैं आपको सिधा मिलूँगा सारी लूट करने के बाद और मैं दिखाऊंगा आपको कि पैकाडो में exactly क्या लूट मिलती है कितनी अच्छे लूट मिलती है तो गाइस अभी भी हम पैकाडो में 34 पीपल अलाइव है और हमने हमारी 4 किल्स हो चुकी है तो अभी मैं बैक ओपन करूंगा और आपको दिखाऊंगी कि हमने कितनी लूट की है और यहां पे कितनी बड़िया लूट मिल गई है तो हमारे पास दो एड्रेनलीन सीरींच है पाच फरस्टेड है फोर पेंट किलर्स फाय एनरजी टरिंग और मैंने डेल सारी एनरजी टरिंग यूज़ भी किये फरस्टेड भी मैंने एक दो यूज़ की थी और देखे हमारे पास कार 98 के है और उसमें हमारे पास 6x स्कोप है एम 416 भी मिल गया है और उसमें 4x स्कोप है और यहां पे पैकाडो की लूट देखे कितने सारे स्कोप कितनी बड़िया मैडिसीन का 98 एम 416 सब्क्रेसर यहां पे सब कुछ मिल जाएगा तो मैं और एक बार आपको पैकाडो में लेंड होके बता तो कि यहां पे कितनी बड़िया लूट मिलती है इस वापस से हम पैकाडो में लेंड होते है तो वो वाइट कलर का स्टेडियम है उस स्टेडियम में ही लूट कीजे फिर एक रेट कलर की दो बिल्डिंग से वहां पे भी लूट मिल जाती है बर स्टेडियम में सबसे बड़िया लूट मिलती है फिर एक रेट कलर का कैसी नो जैसा है वहां पे भी बड़िया ल फुल स्टेप्स हमें सुना ही दे रहे हम मीनी मैप में देख भी पा रहे है कि फुल स्टेप्स एक्सेटली है का तो पहले हम उन बंदों को मार देगे क्योंकि अगर हम अभी लूट करने जाएंगे तो हम थोड़ा कॉंस्टन खड़ा रहेंगे हम मूवमेट नहीं कर कि आपके बिल्डिंग में बंदे है तो उन्हें पहले मारे और फिरी लूट कीजे तो अभी तो हमें फुल स्टेप्स सुना है नहीं दे रहे तो मुझे लगते कि वह बंदा भाग गया नहीं वापस से फुल स्टेप आए बिल्डिंग के बाहर था बॉट था और गाइस औ बिल्ड कर दिया अब हम सांती से लूट कर पाएंगे और एक फुल स्टेप से हमारी टिरी किल्ड ऑलिड हो चुके बट और एक फुल स्टेप्स आ रहे थे यहापे ऊपर हमने एक बंदे को मरती हुए देखा देखे यहाप बंढ चर भी मैं आपको पूरा लूट करने के ब बात कर रहा था तो यहाप ने एक बंदเ को भी मार दिया और अब 8 में 6X है, M4 में 4X है और हमारे पास MET KITS भी है, बहुत सारी बहुत सारी First Aid KITS भी है 9 Energy Trink है, 5 Paint Killers है तो देखिए गाइस कितनी ज्यादा, कितनी बैतरी हैं कितनी मस्त लूट मिले हैं, देखिए 4 MET KIT, 4 First Aid KIT तो अभी जो हमें Flare Gun मिली थी हम उसे यूज करेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कि Flare Gun में से हमें क्या लूट मिली है तो मैंने अभी Flare Gun यूज कर ली थी और देखिए, जो हमारा ड्रॉप आया वो बिल्लिंग के उपर आ गया तो उसे नीचे लाने की एक टीप है, एक ट्रीक है वो है कि Frag Granite को यूज कीजे तो यहाँ पर मैं Frag Granite को यूज करूँगा और ट्राइ करूँगा कि उसे मैं यह जो क्रेट है उसके पीछे फेकू और डाइरेक्ट जब 2 सेकेंड बचा हो तब फेकू तो देखिए एक जैकली पीछे पड़ा और क्रेट देखे स्लो मोशन में नीचे आ रहा है तो फड़ा फड़ जो भी क्रेट में उसे भी लूट लेंगे और मैं आपको कहूँगा कि यह भी लूट हमें पैकाडो से ही मिली है देखे, AWA में और ग्रोजा है और लेवल 3 का वेस्ट और हेलमेट विटर सप्रेशर AR तो देखे गाइस कितनी बड़िया लूट आपको मिल जाती है पैकाडो में से तो और एक बार मैं आपको पैकाडो में लेंड होके दिखाता हूँ कितनी बड़िया यहापे लूट आपको मिल जाएगी इस एक बार फिर से यहापे मैं एक स्कौर्ड मैच खेल रहा हूँ मेरे फ्रेंस के साथ तो यहापे भी मुझे फ्लेर गंस मिली है और मैं आपको दिखाना चाहूँगा मेरी जो बैग है उसमें क्या लूट से तो देखिए अभी मैंने स्कौर्ड तो है सारे मेरे फ्रेंस पे बात दिये थे तो यहापे मुझे बहुत सारे स्कौर्ड की लिए थे पर मैं यहापे आपको जो दिखाना चाहूँगा वो है कि मेरे पास फ्लेर गं है और जैसे आप बैक में देख सकते हो एक फ्लेर गं है और उसका एमो भी है तो यह वीडियो भी आप देख लेना 1000 IQ चीकन इनर तो आईए और एक बार मैं आपको दिखाता हो कि पैकाडो में कितनी बड़ी आ लूट आपको मिल जाएगी तो एक बार फिर से पैकाडो में हम लैंड होंगे और वो भी जो हमारा स्टेडियाम है पैकाडो वाला वही पे हम लैंड होंगे तो स्टेडियाम में बंदे आएंगे फटाफट को AR या SMG हम ले लेंगे और बंदों को पहले मार देंगे फिर सांती से लूट करेंगे तो यहाँ पे हम parachutes देख पाए और वो बन्धा था Ace वाला parachute था यानि कि वो बन्धा प्रो है Ace वाला है बट हम उसे kill करेंगे और फिर ही हम spirit की से loot करेंगे तो देखें land ही होए और हमें 3X scope मिल गया 1km मिल गई और जो हमारी mini 14 थी वो भी मिल गई वेस्ट भी मिल गया तो बहुत ही बढ़िया लोकेशन है दो किल्स हमारे ओरेडी हो चुके सिक्सक्स को भी मिल गया तो गाइस अभी मैं आपको मिलूंगा सारी लूट करने के बाद और फिर हम देखते कि हमें इस बार पैकाडों में से क्या-क्या लूट मिली 4X भी देखे और 6X फरस्टेट की इट सब्रेसर एयार बहुत ही बढ़िया है तो आईए मैं आपको मिलता हूँ सारी लूट करने के बाद तो देखे गाईस अभी बैक को हम उपन करेंगे और फिर चेक करेंगे कि हमारे पास क्या है मीनी 14 है, M4 16 है, मीनी 14 में 6X स्कोप, M4 में 3X स्कोप 10 एनरजी ट्रेंक है, और 2 6X स्कोप, 8X, 3 4X and 1 3X स्कोप देखे गाईस कितने सारे स्कोप्स है, कितनी बढ़िया लूट है, कितनी सारी मेडिसिन की भी हमारे पास चीज़े है तो यही है गाईस पैकाडो, the best location in मीरा मार मैं मनताओ की तीनो मेप में से सबसे बड़ी है löट अगर कोई लोकेशन हो, तो वो पैकाडो ही है और वो मीरा मार मेप मैं मीरा माँप मैप, जो कि बहुत ही बढ़ा है तो मेरे past videos को भी एक बार check कर लेना मैंने जो last video था उसमें मैं विरा मार में chicken dinner आया था तो उसे भी check कर लेना और अगर video पसंद आए हो guys तो video को like करना बिलकुल ही मत बुलेगा और मैंने channel को subscribe करना भी बिलकुल ही मत बुलेगा and guys do join my discord server उसकी link description में भी आपको मिल जाएगी so thank you again guys thank you for watching my video I'll tell you next time see you soon